नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के साठ हजार पुलिसकर्मियों का क्षतिपूर्ति अवकाश को मंजूरी। Jharkhand के करीब साठ हजार पुलिसकर्मियों के लिए अच्छी खबर है। बता दें, पुलिसकर्मियों की क्षतिपूर्ति अवकाश की लंबी मांग अब पूरी होने जा रही है। लंबे समय से इससे संबंधित फाइल मुख्यमंत्री सचिवालय में लटकी हुई थी। गुरुवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य के पुलिसकर्मियों को साल में बीस दिनों का क्षतिपूर्ति अवकाश की फाइल पर सहमति प्रदान करते हुए मंत्रिमंडल की बैठक में भेजने का आदेश दे दिया है। अब ये उम्मीद की जा रही है कि कैबिनेट की अगली बैठक में सरकार इस मुद्दे पर मुहर लगा सकती है। बता दें, बीस दिनों के क्षतिपूर्ति अवकाश का मामला साल 2019 के विधानसभा चुनाव के वक्त से चर्चा में है। गठबंधन वाली सरकार के चुनावी घोषणा पत्र में भी ये मांग शामिल थी। पलामू में रिकॉर्ड गर्मी। पलामू जिले में इस साल रिकॉर्ड तोड़ गर्मी पड़ रही है। गर्मी से आम जनजीवन प्रभावित हो गया है। 10 बजे के बाद बाहर निकलना मुश्किल हो गया है। पलामू में गर्मी का अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि 1 जून से 8 जून के बीच चार दिन तक पलामू का अधिकतम तापमान 45 डिग्री सेल्सियस से अधिक दर्ज किया गया। अब तक 12 दिन 45 डिग्री सेल्सियस से ऊपर तापमान रहा है। एक अप्रैल से 8 जून तक 43 दिन 42 डिग्री सेल्सियस से ऊपर अधिकतम तापमान दर्ज किया गया। वहीं 30 अप्रैल व 15 मई को अधिकतम तापमान 46 डिग्री सेल्सियस से अधिक दर्ज किया गया है। Jharkhand में रोजगार सेवक और बीपीओ की होगी बहाली। Jharkhand में रोजगार सेवक और प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारियों की नियुक्ति होगी। इसमें रोजगार सेवक के 614 और प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारियों के उनहत्तर पद हैं। मनरेगा के सफल क्रियान्वयन के लिए इसकी बहाली होनी है। इसके अलावा सहायक अभियंता के चौरानवे और कनीय अभियंता के दो सौ उनसठ पदों पर भी नियुक्ति की जाएगी। साथ ही साथ कंप्यूटर सहायक और लेखा सहायक के पद पर भी नियुक्ति होनी है। सारे पदों को जिलावार चिन्हित किया गया है। दो दिन पूर्व ही मंत्री ने सभी पदों पर बहाली लेने का निर्णय दिया था। Jharkhand के राज्यपाल और सीएम ने दी भगवान बिरसा मुंडा को श्रद्धांजलि। धरती अब्बा भगवान बिरसा मुंडा के 122वीं शहादत दिवस राजधानी रांची में मनाया गया। इस मौके पर बिरसा मुंडा के समाधि स्थल कोकर डिस्टिलरी पुल के समीप स्थित प्रतिमा पर राज्यपाल रमेश बैस, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, राज्यसभा सांसद महुआ मांझी सहित अन्य ने गुरुवार को उन्हें श्रद्धांजलि दी। इसके बाद राज्यपाल और सीएम बिरसा चौक भी गए, जहां पर उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन एक ही गाड़ी से कोकर के समाधि स्थल पहुंचे। इसके बाद ये बिरसा चौक के लिए रवाना हो गए, जहां पर उन्होंने बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर श्रद्धा सुमन अर्पित किया।
Jharkhand के स्कूल और आंगनवाड़ी केंद्रों में बच्चों को हर दिन अंडा मिले। Jharkhand के बच्चों में कुपोषण खत्म हो, इसके लिए राज्य के स्कूल और आंगनवाड़ी सेंटर्स में मध्याह्न भोजन के तहत हर दिन एक अंडा देने का प्रावधान को लागू करने की मांग प्रसिद्ध अर्थशास्त्री सह रांची यूनिवर्सिटी के विजिटिंग प्रोफेसर जया द्रेज ने की है। उन्होंने इस संबंध में राज्य के वित्त सह खाद्य आपूर्ति मंत्री सह वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव को पत्र लिखा है। बता दें, मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव को लिखे पत्र में अर्थशास्त्री ने कहा है कि Jharkhand में कुपोषित बच्चों की संख्या अधिक है, साथ ही स्कूल में उपस्थिति दर भी काफ़ी कम है। Jharkhand के सरकारी विभागों की बिजली काटने की चेतावनी। Jharkhand के सरकारी विभाग पर जेबीवीएनएल का 400 करोड़ से अधिक का बकाया है। यह बकाया अप्रैल और मई माह का है। जेबीवीएनएल ने चेतावनी दी है कि जल्द से जल्द बिल का भुगतान नहीं किया गया तो बिजली काट दी जाएगी। ज्ञात हो कि Jharkhand के इकतीस सरकारी विभागों में उपभोक्ताओं की संख्या पंद्रह हजार इकसठ है। वहीं नगर विकास विभाग पर सबसे अधिक एक सौ चौहत्तर करोड़, पेयजल विभाग पर एक सौ उन्नीस करोड़ व स्वास्थ्य विभाग पर सत्ताईस करोड़ रुपए का बकाया है। रांची में इनकम टैक्स की रेड, बारह ठिकानों पर छापेमारी। Jharkhand की राजधानी रांची में कई व्यावसायिक प्रतिष्ठानों में आयकर की छापेमारी हो रही है। कारोबारी बाबूलाल प्रेम कुमार व प्रेमसंस मोटर्स के प्रतिष्ठानों पर इनकम टैक्स की ओर से रेड की जा रही है। बता दें, रांची में कुल बारह जगहों पर आयकर विभाग के अधिकारियों द्वारा छापेमारी की जा रही है। बताया जा रहा है कि सुबह छह बजे से इनकम टैक्स की रेड जारी है। रेड में पटना, बनारस, जमशेदपुर एवं धनबाद की टीम शामिल है। करीब 40 गाड़ी से आयकर विभाग के अधिकारी छापेमारी के लिए रांची पहुँचे हैं। Jharkhand में चलाए जा रहे तेजस्विनी योजना में 205 करोड़ हुए खर्च। Jharkhand सरकार द्वारा चलाई जा रही तेजस्विनी योजना पर 205 करोड़ रुपए खर्च हो चुके हैं, लेकिन अब तक किसी किशोरियों को प्रशिक्षण नहीं मिला है। बता दें, परियोजना के वित्तीय प्रबंधन के लिए ठाकुर भुवनेश एंड एसोसिएट को एक पॉइंट तीन तीन करोड़ रुपए का भुगतान भी किया जा चुका है। विश्व बैंक संपोषित इस योजना में सरकार की भागीदारी तीस प्रतिशत है। शेष राशि विश्व बैंक से कर्ज के रूप में मिलती है। परियोजना की कुल लागत नब्बे मिलियन अमेरिकन डॉलर है। 16 से 24 साल तक की किशोरियों और महिलाओं के सामाजिक व आर्थिक सशक्तिकरण के उद्देश्य से तेजस्विनी योजना की शुरुआत की गई थी।
रघुवर दास समेत 20 बीजेपी नेता चाईबासा स्पेशल कोर्ट से बरी। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास सहित भाजपा के 20 नेताओं को गुरुवार को चाईबासा स्थित एमपी एमएलए स्पेशल कोर्ट ने साक्ष्य के अभाव में बरी कर दिया है। कदमा थाना की हाजत से वर्ष 2007 में भाजपा के तत्कालीन कदमा मंडल अध्यक्ष सुधांशु ओझा को छुड़ाकर भगा ले जाने के मामले में भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास समेत 20 आरोपियों के खिलाफ 24 अप्रैल 2007 का कदमा थाना में तत्कालीन थाना प्रभारी राजीव कुमार के बयान पर सरकारी काम में बाधा पहुंचाने का मामला दर्ज किया गया था। बिरसा मुंडा के संदेश को आज भी फॉलो करते हैं अनुयायी। बिरसा मुंडा का संदेश कई लोगों को आज भी प्रेरित करता है, लेकिन ऐसे बहुत कम लोग होंगे जो कि उनके संदेश और उनकी जीवन शैली को फॉलो करते हैं। लेकिन आज भी Jharkhand में रहने वाला बिरसाइत समाज न सिर्फ उनकी पूजा करता है बल्कि संदेश को मानते भी हैं। उनकी जीवन शैली भी उसी तरह की है। ये मुख्य रूप से खूंटी, पश्चिमी सिंहभूम, गुमला जिले में निवास करते हैं। बता दें इनकी संख्या लगभग दस हजार है। सौ से अधिक गांवों में बसे हैं। बिरसा के अनुयायी प्रकृति के सभी जीव जंतु से प्रेम करते हैं और उनकी सेवा भी करते हैं। हेमंत के नाम बाबूलाल की चिट्ठी। भाजपा विधायक दल के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने इंटरनेट मीडिया पर फिर एक पोस्ट साझा कर Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर बड़ा सियासी हमला बोला है। मुख्यमंत्री पर कई गंभीर आरोप लगाया है। बाबूलाल मरांडी पिछले कई दिनों से मुख्यमंत्री के विरोध में पोस्ट लिखकर साझा कर रहे हैं। बता दें, गुरुवार सुबह उन्होंने ट्वीट कर Jharkhand में खराब कानून व्यवस्था का आरोप लगाते हुए हेमंत सोरेन की खिंचाई की थी। जमशेदपुर और रांची और अन्य जिलों में पिछले कुछ दिनों में हुई हत्याओं का मामला उठाया था। इसके कुछ घंटे बाद उन्होंने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के नाम संबोधित एक चिट्ठी फेसबुक और ट्विटर पर लोगों से साझा किया। इस चिट्ठी का तेवर काफ़ी तल्ख नजर आ रहा है। इसमें मुख्यमंत्री के लिए कई कड़े शब्दों का प्रयोग किया गया है। कश्मीरी पंडितों का है जम्मू कश्मीर। भारत सरकार के केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र ने जम्मू कश्मीर की हालिया घटनाओं को आतंकियों की हताशा और निराशा का परिणाम बताया है। भाजपा प्रदेश कार्यालय में गुरुवार को मीडिया से बातचीत में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री ने कहा कि जम्मू कश्मीर से किसी को भागने की आवश्यकता नहीं है, सबको हम सुरक्षा दे रहे हैं। यह भी स्पष्ट किया है कि वहां किसी कार्यक्रम को रोका नहीं जाएगा। अमरनाथ यात्रा सहित सारे कार्यक्रम होंगे, हम सभी लोगों को सुरक्षा देंगे। उन्होंने कहा, कुछ हताश और निराश लोग इस देश में अव्यवस्था फैलाना चाहते हैं, लेकिन हम उन्हें यह बता देना चाहते हैं कि जो कदम बढ़ा है वह पीछे नहीं हटेगा। हम आतंकवाद का जड़ मूल से सफाया करेंगे। जम्मू कश्मीर में पूरी तरह से शांति स्थापित करेंगे।
Jharkhand में प्राइवेट विश्वविद्यालयों की नहीं चलेगी मनमानी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन Jharkhand में स्थापित निजी विश्वविद्यालयों की मनमानी को लेकर सख्त हैं। अधिसंख्य विश्वविद्यालयों द्वारा आवश्यक आधारभूत संरचना नहीं होने के बावजूद विभिन्न पाठ्यक्रमों लगातार नामांकन लिया जा रहा है। अब ऐसे विश्वविद्यालयों पर शिकंजा कसने के लिए विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के दिशा निर्देश को राज्य में अनिवार्य रूप से लागू करने की तैयारी है। इसे लेकर राज्य सरकार द्वारा गठित मॉडल नियमावली में बदलाव किया जा रहा है। मुख्यमंत्री ने इस पर अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी है। अब इस पर राज्यपाल की अनुमति मिलने के साथ ही विश्वविद्यालयों पर शिकंजा कसना शुरू हो जाएगा। बिजली संकट से Jharkhand में हाहाकार। Jharkhand में तापमान का पारा चढ़ने के साथ ही बिजली आपूर्ति की मांग और उपलब्धता में काफ़ी अंतर आ गया है। इस वजह से Jharkhand में बिजली संकट गहरा हो गया है। फिलहाल राज्य में बिजली की मांग और आपूर्ति में पीक आवर के दौरान 500 मेगावाट का अंतर है। इससे राजधानी रांची समेत अन्य शहर जहां प्रभावित हैं, वहीं ग्रामीण इलाके पर भी इसका अधिक असर पड़ रहा है। ऊर्जा उत्पादक संयंत्रों से उत्पादन में कमी का असर भी आपूर्ति पर पड़ रहा है। श्रावणी मेला में श्रद्धालुओं को मिलेगी बेहतर सुविधा। श्रावणी मेला के दौरान कांवरियों को बेहतर सुविधा उपलब्ध हो, इसके लिए जिला प्रशासन की तैयारी अंतिम चरण में है। स्वास्थ्य सुविधा से लेकर उनके विश्राम करने के स्थान को भी बेहतर बनाया गया है। इसी के तहत घरमारा के पास दो स्पिरिचुअल हॉल का निर्माण हुआ है। इन दोनों हॉल में एक साथ दस हजार कांवरिया विश्राम कर सकते हैं। बता दें, केंद्र सरकार की प्रसाद योजना से दुम्मा से खिजुरिया के बीच कांवरिया पथ के किनारे घरमारा के पास इस स्पिरिचुअल हॉल का निर्माण पूरा हो गया है। दो स्पिरिचुअल हॉल का रंग रोगन का कार्य पूरा हो गया है। कांवरिया पथ से स्पिरिचुअल हॉल तक जाने के लिए रास्ता में पेवर्स भी लगा दिए गए हैं। धन्यवाद।